नमस्कार, मैं भाग्यश्री। BCN News के बिजनेस समाचार में आप सभी का स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले आइए डालते एक नजर आज की सुर्खियों पर।
बढ़ सकती है महँगाई दर, छह दशमलव सात प्रतिशत होने का अनुमान और सीआईएल का शुद्ध लाभ दस प्रतिशत घटा, लाभ घटकर सात हजार नौ सौ इकतालीस दशमलव चालीस करोड़ रुपए रहा।
कोल इंडिया लिमिटेड का एकीकृत शुद्ध लाभ चालू वित्त वर्ष की जून तिमाही में 10 प्रतिशत घटकर सात हजार नौ सौ इकतालीस दशमलव चालीस करोड़ रुपए रहा।
मुख्य रूप से खर्च बढ़ने से कंपनी का मुनाफा कम रहा है। इससे पिछले वित्त वर्ष की समान तिमाही में सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनी ने आठ हजार आठ सौ चौंतीस दशमलव बाईस करोड़ रुपए का शुद्ध लाभ कमाया था। शेयर बाजारों को भेजे सूचना में कंपनी ने कहा कि तिमाही के दौरान उसकी कुल आय चार प्रतिशत बढ़कर सैंतीस हजार पाँच सौ इक्कीस दशमलव शून्य तीन करोड़ रुपए पर पहुँच गई, जो इससे पिछले वित्त वर्ष की समान तिमाही में छत्तीस हजार शून्य छियासी दशमलव पैंसठ करोड़ रुपए थी। इस दौरान कंपनी का खर्च ग्यारह दशमलव सड़सठ प्रतिशत बढ़कर छब्बीस हजार सात सौ पचासी दशमलव अड़सठ करोड़ रुपए हो गया, जो इससे पिछले साल की समान अवधि में तेईस हजार नौ सौ पचासी दशमलव इकतीस करोड़ रुपए था। कोयला मंत्रालय के तहत आने वाली कोल इंडिया देश में कोयले की प्रमुख उत्पादक एवं आपूर्तिकर्ता है।
टीवीएस मोबिलिटी ग्रुप की company TVS supply chain solutions limited का आईपीओ 10 अगस्त को शेयर बाजार में हिट करने वाला है। एंकर इन्वेस्टर्स को इस आईपीओ में एक दिन पहले ही बोली लगाने का मौका मिलेगा।
कंपनी ने एक शेयर के लिए प्राइस बैंड एक सौ सत्तासी से एक सौ सत्तानवे रुपए तय किया है। रिटेल इन्वेस्टर्स इसमें 10 अगस्त से 14 अगस्त 2023 तक बोली लगा सकेंगे। इस आईपीओ में रिटेल इन्वेस्टर्स को कम से कम छिहत्तर शेयरों के लिए बोली लगानी होगी। इससे ऊपर वे छिहत्तर शेयरों के गुणक में बोली लगा सकेंगे।
जमीन जायदाद के क्षेत्र में निजी इक्विटी निवेश इस साल पहले छह माह में सालाना आधार पर इक्यावन प्रतिशत बढ़कर चौबीस हजार छह सौ अस्सी करोड़ रुपए रहा।
संपत्ति के बारे में परामर्श देने वाली कंपनी कुशमैन एंड वेकफील्ड ने यह जानकारी दी। निजी इक्विटी निवेश इस साल अप्रैल जून तिमाही में 15,580 करोड़ रुपए रहा, जो इससे पिछली तिमाही के मुकाबले तिरसठ प्रतिशत और बीते साल की इसी अवधि के मुकाबले 60 प्रतिशत अधिक है। जनवरी जून में संचयी रूप से 24,680 करोड़ रुपए का निवेश हुआ, जो पिछले साल 2022 की पहली छमाही के निवेश के मुकाबले इक्यावन प्रतिशत अधिक है।
अपर्णा एंटरप्राइजेस ने कारोबार बढ़ाने और उद्योग की बढ़ती मांग को पूरा करने के लिए वित्त वर्ष 24 में 150 करोड़ रुपए का निवेश करने की योजना बनाई है।
गतिशील बुनियादी ढांचागत जरूरतों को पूरा करने वाले शीर्ष उत्पाद और सेवाएँ प्रदान करने के लिए कंपनी के अटूट समर्पण का प्रमाण है। हैदराबाद के रुद्रराम में एक अत्याधुनिक यूपीवीसी संयंत्र स्थापित करने के लिए 100 करोड़ रुपए के परिव्यय की योजना बनाई है, जिससे यूपीवीसी प्रोफाइल का मासिक उत्पादन मौजूदा 700 टन के मुकाबले 70 प्रतिशत बढ़कर 1200 टन हो जाएगा। प्रबंध निदेशक अश्विन रेड्डी ने कहा कि हमारा कारोबार देश भर में फैला है और भी विस्तार के मोड में है। चालू वित्त वर्ष के अंत तक 2100 करोड़ रुपए की आय का लक्ष्य रखा है।
खाद्य वस्तुओं के दाम में तेजी से जुलाई महीने की खुदरा महंगाई दर में तेज वृद्धि हो सकती है और यह पिछले महीने के मुकाबले एक दशमलव नब्बे प्रतिशत बढ़कर छह दशमलव सात प्रतिशत तक जा सकती है। एक विदेशी बैंक के अर्थशास्त्रियों ने यह अनुमान लगाया है।
डॉयचे बैंक इंडिया के अर्थशास्त्रियों ने सोमवार को एक रिपोर्ट में कहा कि जुलाई महीने की उपभोक्ता मूल्य सूचकांक आधारित मुद्रास्फीति बढ़कर 6.7 प्रतिशत हो सकती है, जो जून में 4.8 प्रतिशत थी। बैंक के मुख्य अर्थशास्त्री कौशिक दास की अगुवाई में अर्थशास्त्रियों की यह रिपोर्ट एक जुलाई महीने में आने वाली मुद्रास्फीति के आंकड़े और भारतीय रिजर्व बैंक की मौद्रिक नीति समीक्षा से पहले आई है। विशेषज्ञों का मानना है कि आरबीआई द्विमासिक मौद्रिक नीति समीक्षा में नीतिगत दर को इस बार भी यथावत रख सकता है। पिछली दो समीक्षा में नीतिगत दर में कोई वृद्धि नहीं की गई है। मुद्रास्फीति बढ़ने का कारण टमाटर और प्याज की अगुवाई में खाद्य वस्तुओं के दाम में तेजी है। साथ ही चावल के दाम भी बढ़े हैं। जरूरी 22 खाद्य वस्तुओं के दैनिक दाम बारह दशमलव तीन प्रतिशत बढ़े हैं, जबकि जून में इसमें औसतन दो दशमलव चार प्रतिशत का इजाफा हुआ था। प्रमुख सब्जियों में टमाटर के दाम जून में दो सौ छत्तीस दशमलव एक प्रतिशत बढ़े, जबकि जून में इसमें अड़तीस प्रतिशत की वृद्धि हुई थी। Bureau report, BCN news.
Business समाचार में फिलहाल इतना ही। ताजा खबरों के लिए देखते रहिए BCN News. नमस्कार।